हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताने वाले pf से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आपका भी मोबाइल नंबर यूएएन के अंदर चेंज करना है, यूएएन या pf के अंदर आप नए मोबाइल चेंज करने की सोच रहे हो तो दोस्तों आप यह आराम से कर सकते हो। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपके पास आपका पासवर्ड होना चाहिए। यूएएन के साथ एक पासवर्ड जो होता है उसकी मदद से ही आप इसको चेंज कर पाओगे, क्योंकि लॉगिन पहले होना होगा आपको। लॉगिन होने के बाद ही, साइन इन करने के बाद ही आप अपना नया मोबाइल नंबर जोड़ सकते हो। और नया मोबाइल नंबर जोड़ना इसलिए सही है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, किसी दूसरे का मोबाइल नंबर लिंक होता है तो उसके ऊपर ओटीपी आता है और वह हमको ओटीपी नहीं बताता है। तो इस तो आप भी अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड कर पाओगे, अपडेट कर पाओगे और उसकी मदद से आप pf से संबंधित सभी जानकारी ले सकते हो और आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, बारीकी से एक एक पॉइंट समझाऊंगा कैसे कर पाओगे। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक आप पूरे बने रहिए, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
जब आप यूएनए की मदद से, पासवर्ड की मदद से लॉगिन हो जाओगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो मैं आपको बात बता रहा हूँ कि आप अपने U A N P F के साथ मोबाइल नंबर कैसे जोड़ सकते हो नया, यह मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन आपको यह भी मैं आपको बता देता हूँ, आप तभी जोड़ पाओगे U A N P F में अपना नया मोबाइल नंबर तब जब आपके पास पासवर्ड होगा। पासवर्ड तब जब होगा तभी आप लॉगिन हो पाओगे और उसके बाद ही आप अपना नया मोबाइल नंबर जोड़ पाओगे। तो यहाँ तक ये शब्द क्लियर हो गया होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ पूरा प्रोसेस। लॉगिन होने के बाद में आप कुछ इस प्रकार से आ जाओगे। तो अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं कोशिश करता हूँ दिखाने। आपको यहाँ पर यूएएन के जस्ट ऊपर का आपका जो ऑप्शन होता है यहाँ पर होम स्क्रीन के पास, तो यहाँ पर लिखा होता है एक मैनेज का ऑप्शन होता है। कोशिश करता हूँ मैं, मैं आपको दिखाने की। मैनेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा जिसको हम बोलते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो यहाँ पर इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। कॉन्टैक्ट डिटेल वाले ऑप्शन पर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ ही आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंफॉर्मेशन आता है। तो यहाँ पर आप यहाँ से आप अपना जो डिटेल है आप अपना डिटेल देख सकते हो। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है वह आपको यहाँ नजर आएगा। पहले से अगर जो है तो आपको यहाँ नजर आएगा। तो यहाँ पर जो उसके टू डिजिट आगे के और टू डिजिट पीछे के दोनों नजर आएंगे, लेकिन बीच का नजर नहीं आएगा। तो आपको पता है कि ये मोबाइल नंबर किसी और का है या इस मोबाइल पर जो ओटीपी वगैरह आता है तो आपको पता नहीं लगता है। तो आपको करना क्या है, आपको यूएनए पासवर्ड की मदद से लॉगिन होने के बाद में आपको इस ऑप्शन पर आ जाना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पर एक चेंज मोबाइल नंबर ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, एक छोटा सा चौकोर सा। तो इस चौकोर पे आपको क्लिक कर देना है। इस चौकोर से छोटे से पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है।
यहाँ से आपको अपना जो mobile number है, जो आपको अपडेट करना है, डालना है, इस समय आपका जो भी mobile number चालू हालत में है, मतलब कि चल रहा है सही, जिस पर मैसेज आता है, मैसेज जाता है, कॉल करते हैं, कॉल आता है, जाता है, तो समझ में आपको आ गया होगा। उस mobile number को ही आपको यहाँ पर अपडेट करना है, यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर वह डाल देना है फर्स्ट में न्यू mobile number जो भी आप डालना चाहते हो, और उसके बाद में री एंटर न्यू मोबाइल, तो मतलब कि यह री बार, री का मतलब एक बार और दोबारा ही वो जो mobile number यहाँ डाला है उसको दोबारा डालते हैं। तो री करने के बाद में आपको यहाँ गेट ऑथराइजेशन पिन यह ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ तक आपको समझ में भी आ गया होगा। तो इस पर क्लिक करते ही यह आपका mobile number कुछ इस प्रकार का एक ओटीपी वाला ऑप्शन आता है। तो मैं कोशिश करता हूँ दिखाने का।
जो mobile number आपने दिया था तो उसके ऊपर इस समय ओटीपी आ चुका है, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। तो उसके बाद आपको यहाँ सेव चेंज पर क्लिक कर देना है और आपका जैसे ही ओटीपी डल जाएगा और सेव चेंज पर क्लिक कर दोगे तो आपका यहाँ पर मैं ओटीपी डाल के और सेव चेंज पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो आपका सक्सेसफुली आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है इसमें रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नंबर दे रखा है यूएनए और pf में, वह चेंज हो जाएगा, मैसेज भी आपके उस प्रकार से आएगा। तो मैं वह आपको करके दिखा देता हूँ। और आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है, रजिस्टर्ड नंबर है, mobile number वह चेंज हो चुका है और आप यहाँ इसकी डिटेल देख सकते हो। यहाँ पर हमको मैसेज भी आ चुका है और यहाँ पर सक्सेसफुली का एक मैसेज भी हो आ चुका है जिसमें लिखा गया है कि आपका जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है अपडेट सक्सेसफुली हो चुकी है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा।
तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके होंगे कि किस प्रकार से आप भी अपना mobile number change कर सकते हो U A N O P F के अंदर। तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे वह चेंज करते हैं, कैसे रजिस्टर्ड करते हैं, कैसे अपडेट करते हैं mobile number नया। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।